नमस्कार, स्वागत है कार्यक्रम आज का एजेंडा में, एक नया शो जो हम लाए हैं खास आपके लिए। आज के दिन की कौन सी है बड़ी खबरें जिन पर दिन भर रहेगी सबकी नजर, वो खबरें जो आज की सुर्खियां करेंगी तय, वो खबरें जो आज दिन भर रहेंगी हेडलाइन, वो मुद्दे जो बनेंगे आज इतिहास, वो घटनाएं जो तय करेंगी आने वाला कल। ऐसे ही तमाम मुद्दों को समेट कर हम लाए हैं आज का एजेंडा में। तो अगले आधे घंटे में दिन भर के अहम घटनाक्रम के विभिन्न पहलुओं को रखेंगे आपके सामने। मैं हूं आपके साथ जया सिन्हा और अगले आधे घंटे तक जुड़े रहें हमारे साथ अपने न्यूज के पावर डोज के लिए। तो शुरुआत करते हैं आज के एजेंडा के साथ। बिहार विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण की चौरानवे सीटों के लिए नामांकन प्रक्रिया आज से शुरू। 28 अक्टूबर को मतदान के साथ होगी तीन चरणों वाले चुनाव की शुरुआत। पहले चरण में इकहत्तर, दूसरे में चौरानवे और तीसरे चरण में अठहत्तर विधानसभा सीटों के लिए डाले जाएंगे वोट। भारतीय रिजर्व बैंक आज करेगा द्विमासिक मौद्रिक नीति की घोषणा। कुछ दिन पहले ही सरकार ने आरबीआई गवर्नर की अध्यक्षता वाली मौद्रिक नीति समिति में तीन नामी अर्थशास्त्रियों आशिमा गोयल, जयंत आर वर्मा और शशांक भिड़े की नए सदस्यों के रूप में की थी नियुक्ति। भारत दौरे पर आए अफगानिस्तान के राष्ट्रीय सलाहकार समिति के अध्यक्ष डॉक्टर अब्दुल्ला अब्दुल्ला आज विदेश मंत्री एस जयशंकर से करेंगे मुलाकात। अब्दुल्ला ने गुरुवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात कर शांति वार्ता की प्रगति पर की थी चर्चा। पीएम ने शांत और स्थिर अफगानिस्तान के प्रति जताई भारत की प्रतिबद्धता। और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आयोजित पांच दिवसीय वर्चुअल सम्मेलन रेस 2020 का आज होगा समापन। सम्मेलन के दौरान सामाजिक बदलाव समेत स्वास्थ्य, कृषि, शिक्षा व स्मार्ट मोबिलिटी जैसे क्षेत्रों में एआई के इस्तेमाल की संभावनाओं पर दुनिया भर के विशेषज्ञों ने किया विचारों का आदान प्रदान। आज के एजेंडा में सबसे पहले बात बिहार चुनाव की। बिहार चुनाव के दूसरे चरण की चौरानवे सीटों के लिए नामांकन प्रक्रिया आज से शुरू हो गई है। नामांकन की आखिरी तारीख 16 अक्टूबर है। दूसरे चरण में गोपालगंज, पूर्वी चंपारण, सिवान, सारण, मुजफ्फरपुर, शिवहर, वैशाली, पटना, नालंदा, समस्तीपुर, बेगूसराय, खगड़िया और भागलपुर की चौरानवे विधानसभा सीटों पर 3 नवंबर को वोट डाले जाएंगे। बिहार में तीन चरणों में होने जा रहे विधानसभा चुनाव के नतीजे 10 नवंबर को घोषित किए जाएंगे।
अगर 2015 में हुए विधानसभा चुनाव में इन चौरानवे सीटों के परिणामों पर नजर डालें तो जदयू 30 आंकड़ा जो सामने आता है वो जदयू के पास 30 सीटें जीती थी, भाजपा ने 20, आरजेडी की झोली में 33 सीटें आई थी, तो वहीं कांग्रेस के पास 7 और एलजेपी दो सीट के साथ और सीपीआई एमएल ने एक सीट एक सीट निर्दलीय के खाते में गई थी। तो चुनाव परिणाम 2015 बिहार बिहार विधानसभा चुनावों में 2015 में कितको कितनी सीट मिली थी इस वक्त आप अपने टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। और अगर हम आगे बात करें 2015 में इन चौरानवे विधानसभा सीटों पर मतदान प्रतिशत पचपन दशमलव चार सात था। और बिहार में विधानसभा की इकहत्तर सीटों के लिए पहले चरण की नामांकन प्रक्रिया गुरुवार को संपन्न हो गई। नामांकन पत्रों की जांच आज की जाएगी। 12 अक्टूबर तक नाम वापस लिए जा सकेंगे। पहले चरण के लिए मतदान 28 अक्टूबर को होगा। पहले चरण के लिए जनता दल यूनाइटेड के 41 उम्मीदवारों ने अपने पर्चे भरे हैं। भारतीय जनता पार्टी ने इस चरण के लिए 29 उम्मीदवारों को टिकट दिया है और एक सीट विकासशील इंसान पार्टी को दी है। दूसरी ओर महागठबंधन के घटक राष्ट्रीय जनता दल इस चरण में 42 सीटों पर चुनाव लड़ रहा है। कांग्रेस ने 21 और कम्युनिस्ट पार्टी माले ने 8 सीटों पर उम्मीदवार उतारे हैं। पहले चरण में लोक जनशक्ति पार्टी ने 42 उम्मीदवारों को चुनावी मैदान में उतारा है और पहले चरण में जिन उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है उनमें पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी, विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष उदय नारायण चौधरी, कृषि मंत्री प्रेम कुमार और भूमि सुधार एवं राजस्व मंत्री राम नारायण मंडल प्रमुख हैं। और अगर 2015 विधानसभा चुनावों में सभी 243 सीटों के परिणामों की अगर हम बात करें तो जदयू को 71 सीट हासिल हुई थी। वहीं बात अगर भाजपा की हो तो तिरपन सीट भाजपा के खाते में गई थी। आरजेडी को 80 सीटें मिली थी तो वहीं कांग्रेस को 27 सीट और आरएलएसपी को दो सीट, सीपीआईएमएल तीन सीट अपनी झोली में डालने में कामयाब हुई थी। एलजेपी दो, एचएएम एक और निर्दलीय के खाते में चार सीटें गई थीं। और बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर सरगर्मियां बेहद तेज हो चुकी हैं। इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं हमारे संवाददाता विनोद मिश्रा। विनोद, सबसे पहले तो आपसे ही जानना चाहेंगे कि रामविलास पासवान के निधन हो चुका है, उनके निधन का कितना असर आपको लगता है इस बार बिहार चुनाव पर नजर आएगा?
जी जया, बिल्कुल आपने सही कहा। और सबसे पहले हम लोग रामविलास पासवान जी को श्रद्धांजलि देते हुए इस बात की शुरुआत करते हैं कि बिहार का जो चुनाव है इस बार का, आप कहें कि रामविलास पासवान के जाने से जो बिहार की क्षति है और उनके जो एक इमोशनल कनेक्शन है बिहार में, उसका कहीं ना कहीं इसका जो इम्पैक्ट है वो इस चुनाव में जरूर दिखने को मिलेगा।
जी।
लेकिन सबसे बड़ी बात यह है जया कि रामविलास पासवान का यूँ चले जाना बिहार के सियासत में, बिहार के सियासत में एक मजबूत धुरी के रूप में रामविलास पासवान ने जो अपने को एस्टैब्लिश किया था, रामविलास पासवान वो एक साहस के प्रतीक थे, रामविलास पासवान उस संघर्ष के प्रतीक थे जिन्होंने बिहार में यह साबित किया था कि अगर इस पॉलिटिकल सिस्टम में, इस डेमोक्रेटिक सिस्टम में आपको अपने संघर्ष से, आपको अपने साहस से और आपको अपने मिशन के प्रति डिटर्मिनेशन से आप सत्ता में भागीदारी ले सकते हैं।
बिल्कुल।
सत्ता में भागीदारी के लेने के लिए कहीं से वायलेंस की जरूरत नहीं है और ये रामविलास पासवान जी ने साबित किया। जया, मैं तो ये कहूँगा कि पूरे देश में ये अपने आप में एक रिकॉर्ड है। जब आपने सुना होगा कि Ramvilas Paswan Guinness book of world record में नाम दर्ज करने वाले पहले एमपी थे जो सबसे रिकॉर्ड वोट से हाजीपुर से जीते थे। रामविलास पासवान जी पहली बार रोसड़ा से इलेक्शन जीता और उसके बाद से वो कभी पीछे मुड़ के देखा नहीं।
जी। बिल्कुल।
उनके पीछे का वो साहस है जो वो एक व्यक्ति ने अपने साइकिल का पैसा बेच के, साइकिल बेच के उन्होंने नॉमिनेशन फाइल किया था और ये वो आदमी छह प्रधानमंत्री के साथ में काम किया।
बिल्कुल, एक 50 साल से ज्यादा का उनका राजनीतिक सफर रहा है और इतनी स्वीकार्यता, इतना प्रभाव विरले ही देखने को मिलता है।
जी।
यकीनन हम पूरे समस्त DD News परिवार की ओर से उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि। बहुत बहुत शुक्रिया विनोद जी इस वक्त जुड़ने के लिए। हम आगे भी आपसे संपर्क करते रहेंगे, लेकिन फिलहाल यहाँ पर बात करेंगे आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी की। भारतीय रिजर्व बैंक की नई गठित मौद्रिक नीति समिति अपनी तीन दिन की समीक्षा बैठक के बाद अब से कुछ देर बाद द्विमासिक मौद्रिक नीति की घोषणा करेगी। उम्मीद की जा रही है कि केंद्रीय बैंक उच्च मुद्रास्फीति के मद्देनजर बेंचमार्क दरों पर यथास्थिति बनाए रखेगा। इससे पहले अगस्त में हुई एमपीसी की 24वीं बैठक में आरबीआई ने रेपो रेट में कोई बदलाव नहीं किया था। ये चार फीसदी पर बरकरार है और रिवर्स रेपो रेट को भी तीन दशमलव तीन पांच फीसदी पर स्थिर रखा गया है। और आइए अब आपको बताते हैं कि मौद्रिक नीति इतनी महत्वपूर्ण क्यों है। इसकी मदद से रिजर्व बैंक अर्थव्यवस्था में पैसे की आपूर्ति को नियंत्रित करता है। इसके जरिए महँगाई पर नियंत्रण और कीमतों में स्थिरता लाई जाती है। आर्थिक विकास दर का लक्ष्य हासिल करना भी इसका एक लक्ष्य है। रोजगार के अवसर तैयार करना, रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट के जरिए कर्ज की लागत को बढ़ाया या घटाया जा सकता है। प्रमुख ब्याज दरों को घटाने से मुद्रा की आपूर्ति बढ़ जाती है। नतीजा, बाजार में नकदी बढ़ने से अर्थव्यवस्था तेजी से आगे बढ़ती है। जब प्रमुख ब्याज दरों को बढ़ाया जाता है तो मुद्रा की आपूर्ति घट जाती है। इससे बाजार में नकदी की कमी होने से अर्थव्यवस्था की रफ्तार धीमी पड़ती है।
चलिए ये भी जान लेते हैं कि मौद्रिक नीति में कौन सी प्रमुख दरें हैं जिनमें किसी भी तरह के बदलाव से आपके और हमारे जीवन पर सीधा प्रभाव पड़ता है। सबसे पहले बात करते हैं रेपो रेट की। ये वो दर है जिस पर आरबीआई बैंकों को कर्ज देता है। रेपो रेट कम होने पर आपके लिए होम, कार या पर्सनल लोन पर ब्याज की दरें कम हो सकती हैं। वहीं अगर रिजर्व बैंक रेपो रेट बढ़ा देता है तो बैंकों को पैसे जुटाने में अधिक रकम खर्च करनी होगी। रेपो रेट बढ़ने पर बैंक ग्राहकों के लिए कर्ज पर ब्याज दर बढ़ा सकती है। इसके बाद नंबर आता है रिवर्स रेपो दर का। जैसा कि इसके नाम से ही साफ है, ये रेपो दर से उलट होती है। ये वे दर है जिस पर बैंकों को आरबीआई में जमा अपने धन पर ब्याज मिलता है। ये दर बाजार में नकदी को की तरलता को नियंत्रित करने के काम आती है। बाजार में जब भी बहुत ज्यादा नकदी दिखाई देती है, आरबीआई ये दर बढ़ा देती है। तीसरे नंबर पर बात करते हैं नकद आरक्षित अनुपात यानी कि कैश रिजर्व रेशियो यानी कि सीआरआर की। बैंकिंग नियमों के तहत हर बैंक को अपने कुल कैश रिजर्व का एक निश्चित हिस्सा रिजर्व बैंक के पास रखना ही होता है। इसे कैश रिजर्व रेशियो या फिर नकद आरक्षित अनुपात सीआरआर कहते हैं। आरबीआई ने ये नियम इसलिए बनाए हैं जिससे किसी भी बैंक में बहुत बड़ी संख्या में ग्राहकों को रकम निकालने की जरूरत पड़े तो बैंक पैसे देने से मना ना कर सके। हमारे साथ इस वक्त जुड़ रही है श्यामा मिश्रा मुंबई से। श्यामा, एक सबसे सबसे आसान सवाल तो यही होगा कि इस वक्त भी आम लोग जो हैं ये बात उम्मीद कर रहे हैं कि आरबीआई एक बार फिर क्या ईएमआई में कुछ राहत दे सकता है?
जी, फिलहाल अगर हम देखें जिस तरीके से स्थिति बनी हुई है इकोनॉमी की भी और साथ ही इन्फ्लेशन की भी, तो ये लग नहीं रहा है कि कोई चेंजेस हो पाएगा आज के अनाउंसमेंट में। जब 10 बजे Shaktikanta Das governor Reserve Bank of India के अनाउंस करेंगे तो लग रहा है कि स्टेटस को बना रहेगा। जिस तरीके से जो दरें आपने बताई वही दर में स्थिति बनी रहेगी। एक्सपर्ट्स की माने या इंडस्ट्रियलिस्ट की बात करें तो वो भी यही एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि स्टेटस को बना रहेगा। इसके अलावा अगर हम बात करें तो 2019 से फरवरी महीने से कम से कम दो हज़ार दो सौ बीस, दो सौ पचास बेसिस पॉइंट की कटौती already Reserve Bank of India कर चुका है। तो शक्तिकांता दास ये भी कहते हैं कि अभी के लिए फिलहाल हमारे पास में जगह है और कटौती करने के लिए, लेकिन हम वेट एंड वॉच करेंगे। जिस तरीके से सिचुएशन डिमांड करता है हम उस तरीके से डिसीजन लेंगे। साथ ही जो अभी तक कटौती की गई है उसका भी ट्रांसमिशन होता हुआ नजर आ रहा है और ये जब तक पूरा सीप इन नहीं कर जाता है वो भी हम देखेंगे किस तरीके से बैंक्स फायदा पहुंचाता है कस्टमर को। तो एक ओवरऑल स्थिति बनी हुई है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के सामने कि किस तरीके से ग्रोथ को भी सपोर्ट किया जाए और किस तरीके से इन्फ्लेशन को भी कंट्रोल में लाया जाए, क्योंकि सबसे महत्वपूर्ण जो लक्ष्य है भारतीय रिजर्व बैंक का वो इन्फ्लेशन को कंफर्टेबल रेंज में रखने का होता है और वो होता है फोर परसेंट, या तो आप दो परसेंट ऊपर गिन लीजिए या तो दो परसेंट नीचे।
जी।
लेकिन पांच महीने से लगातार, पांच बार से लगातार हम देख रहे हैं कि जिस तरीके से सीपीआई छह परसेंट के ऊपर ही रहा है, भारतीय रिजर्व बैंक के सामने एक बहुत बड़ी चुनौती है कि किस तरीके से इस स्थिति को टैकल करेगा।
जी। बिल्कुल, तो नई सदस्यों वाली कमेटी के सामने भी ये बड़ा सवाल था कि क्या ब्याज दरों में कटौती की जाए या नहीं। क्या लगता है श्यामा, जो ये एमपीसी के सामने इस वक्त सबसे बड़ी कठिन चुनौती क्या है?
यही जिस तरीके से मैंने आपको बताया कि एक बैलेंस बनाना इकोनॉमी में, क्योंकि अभी जो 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 प्रेडिक्शंस आ रहे हैं, जो प्रोजेक्शंस आ रहे हैं हमारे जीडीपी के या हमारी जो ग्रोथ रेट है उसके, तो वो पूरी तरीके से एकदम नीचे जाती हुई नजर आ रही है। पिछली बार भी हमने देखा तो माइनस ट्वेंटी थ्री का एक आंकड़ा सामने आया हुआ था। तो ग्रोथ को किस तरीके से आप बूस्ट करेंगे, इकोनॉमी को किस तरीके से आप वापस से वापस से स्फूर्ति देंगे, और जिस तरीके से इन्फ्लेशन मैंने बताया, क्योंकि जिस तरीके से जो भाजी है या रोजमर्रा की सामान है उसकी महंगाई बढ़ती जा रही है, उसे भी नियंत्रण में लाना एक उनके सामने चुनौती है। जिस तरीके से हमने देखा नए तीन सदस्य और आए हैं, उसमें जो पहला मीटिंग था, जो इसके पहले जो मीटिंग थी उसके बाद में सितंबर एंड में ये मीटिंग होनी थी, लेकिन इसे पोस्टपोन कर दिया गया क्योंकि जो सदस्य थे वो डिसाइड नहीं हो पाए थे या वो सदस्य पैनल पे आ नहीं पाए थे, तो इसे पोस्टपोन किया गया है। और ये भी बताया जा रहा है कि किस तरीके से जो अभी नए पैनलिस्ट आए हैं उनका स्टांस जो है वो किसी का डविश है, किसी का हॉकिश है। तो ओवरऑल ये देखना होगा किस तरीके से सारे छह के छह मेंबर साथ में आके यूनानिमसली ये डिसाइड करते हैं कि स्टेटस को मेंटेन किया जाएगा या सबकी अपनी अपनी डिसीजन होगी, तो वो रेशियो क्या बनता है, किस तरीके से जो डिसीजन आता है उसका रेशियो क्या बनता है, ये देखना होगा।
बिल्कुल, लेकिन किस तरह से श्यामा हम देख सकते हैं कि जो कोविड संक्रमण की वजह से जो अर्थ आर्थिक गतिविधियों में एक तरह से हम कह सकते हैं अड़चन आई, उनसे जो निर्मित चुनौतियां हैं उससे निपटने में क्या कुछ उम्मीद की जा सकती है आरबीआई के आज के घोषणा में?
देखिए, जब से सबसे पहले जब सिचुएशन जब बुरी होने लगी थी कोविड सिचुएशन की वजह से, तब हमने तभी स्टार्टिंग में ही देखा था कि जो भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर हैं उन्होंने लोगों को एड्रेस करना स्टार्ट कर दिया था। फिर वो एमपीसी के मीटिंग के लिए नहीं रुके थे, जो ब्याज दर कम करना था उसमें वो लगातार उन्होंने अनाउंसमेंट्स किए कि रिस्ट्रक्चरिंग हुए लोन्स के या एमएसएमई के बोरोइंग के रिस्ट्रक्चरिंग हुए या मोरेटोरियम हुए। उसी प्रकार से जिस तरीके से कोविड सिचुएशन अभी जो इकोनॉमी है उसे रोकता हुआ नजर आ रहा है या उसे स्लो करता हुआ नजर आ रहा है, एक बार फिर ये चुनौती होगी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के सामने कि इस बार क्या डिसीजन लें, इस बार क्या ऐसा कदम उठाया जाए कि जिस तरीके से जो एंटरप्रेन्योर्स हैं या एमएसएमई है या जो उद्योग है, उद्योग जगत है, उन्हें राहत मिले और वो और अपनी जो एक तरीके से गतिविधि है उसे कैसे बढ़ावा दे सके, इसके ऊपर भी, भी नजर होगा। तो यानी कि ओवरऑल जो गवर्नर।
बहुत बहुत शुक्रिया श्यामा इस जानकारी के साथ जुड़ने के लिए। और यहाँ पर हम खबरों में आगे बढ़ेंगे। And we know that end of an era in Bihar politics as Ram Vilas Paswan passes away, and these are the live visuals we are getting right now, and we'll connect to our reporter who is present there.